दोस्तों, Swami Dev Dutt ji के यूट्यूब चैनल में एक बार फिर से आपका स्वागत है। मित्रों, आज बहुत ही शक्तिशाली व पावरफुल उपाय मैं आपके सामने लेकर आया हूं, जिसे करने के बाद कोई भी स्त्री, पुरुष, लड़का, लड़की दौड़े चले आएंगे, आपके प्यार में ऐसे कसे जाएंगे। ऐसे यंत्र और एक चमत्कारी टोटके का जिक्र करने जा रहा हूं, जिसके बाद कोई भी स्त्री पुरुष इससे बच नहीं पाएगा। यह उपाय आपको वीडियो पूरा देखकर उसके बाद ही करना है, वीडियो को अंत तक देखें। इस उपाय को इतना प्रचंड व शक्तिशाली माना गया है कि जिसने भी इसका एक बार प्रयोग किया है वह कदाचित भी अपने कार्य से विफल नहीं हुआ और उसे अपने जो भी मनोइच्छा है वह पूर्ण हुई है। और हर स्त्री पुरुष इसके मोहजाल में फंस जाते हैं। एक ऐसे ही चमत्कारी उपाय के बारे में आज आपसे जिक्र करने जा रहा हूँ। ये महापावरफुल व महाशक्तिशाली उपाय है। याद रहें कि इससे जुड़ी सावधानियां पहले जान लें। सावधानियां जो है वह है, स्त्रियां इसे मासिक धर्म के दौरान इस उपाय को न करें, और चाहे स्त्री है या पुरुष है, शराब, मांस, अंडे आदि का सेवन करते हैं तो कदाचित इन्हें वर्जित करें। इस कार्य को आप सप्ताह के किसी भी वार कर सकते हैं, लेकिन रात्रि में करना है। नौ बजे के बाद करें। रात्रि में नौ बजे के बाद दिशा जो रहेगी उत्तर रहेगी। किसी भी सप्ताह के किसी भी वार कर सकते हैं रात्रि में नौ बजे, लेकिन दिशा उत्तर रहेगी। आसन आपको लाल कलर का ही लगाना है, अन्य कोई आसन नहीं लगना चाहिए ताकि आपका कोई भी अंग जमीन पे न लगे। इस बात का खास ख्याल रखा है। आपको करना क्या है वह मैं आपको बताता हूं। उससे पहले मेरा आपसे निवेदन रहेगा, अगर अब तक आपने हमारा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना न भूलें, ताकि आगे चलकर हम आपको और भी टोटके में मंत्र बता पाएँ। वीडियो अच्छा लगे लाइक शेयर जरूर करें, उन लोगों तक पहुंचाएं जिनके जीवन में बहुत सी परेशानियां चल रही हैं, उलझनें चल रही हैं और वह समाधान चाहते हैं। तो आप हमारे चैनल से जुड़ें, आपको अच्छे से अच्छा समाधान, आपकी हर प्रॉब्लम का सोल्यूशन उचित दिया जाएगा, वह सरल टोटके के द्वारा समझाया जाएगा, जैसे कि आप स्वयं टोटके करके अपने जीवन से बाधा को निकाल सकते हैं। आपको क्या करना है, आपको एक तस्वीर का निर्माण करना है, या आप करें कि स्वयं की तस्वीर हो, सामने वाले की आपके पास तस्वीर है तो आप उसका प्रिंट दोनों को साथ निकलवा लें। यदि संभव नहीं है तो आप अपने बारे में सोचते अपनी तस्वीर बनाएं, चाहे आप लड़का है या लड़की है, उसके बारे में सोचते उसकी तस्वीर बनाएं। ऊपर लिखें चमत्कारी टोटका। उसके बाद इसके पीछे जो, इस तस्वीर के पीछे जो यंत्र बनाना है वह आपको सामने दिख रहा है। उसके ऊपर सबसे पहले लिखना है बाध्य। बाध्य बाध्य लिखने के बाद आपको एक चकोर बनाना है, उसमें दो खड़ी रेखाएं, दो आड़ी रेखाएं। उसके बाद जो संख्या अंकित करनी है वह है ग्यारह तेरह उन्नीस, फिर लिखनी है इक्कीस इकहत्तर इक्यासी। उसके बाद जो तीसरी लाइन में बाईस बत्तीस बयालीस। इसके साइड में भी आपको बद्धे लिखना है और इसमें भी यहाँ भी बद्धे लिखना है। उसके बाद आपको सबसे पहले अपना नाम लिखना है, याद रहे सबसे पहले अपना नाम, प्लस में उस इंसान का नाम, बराबर में बद्धे, फिर आपको अपनी आयु प्लस में उसकी आयु, फिर आपको लिखना है बद्धे। अब यह सब कर देने के बाद याद रहे कि इस तस्वीर के पीछे बनाना है, जैसा कि मैंने बना रखा, मैं पहले आपको दिखा देता हूँ, और एक आपको अलग से बनाना है, यही बनाना है इसके पीछे बिल्कुल, और एक आपको अलग से बनाना। उसके बाद उसी यंत्र के ऊपर इस तस्वीर को रख दें और इसे लाल कपड़े में बांधकर आप अपने तकिए के नीचे रखकर सो जाएं। तीन दिन आपको अपने तकिए के, तीन रात्रि आपको तकिए के नीचे रखकर सोना है। याद रहे लाल कपड़े में बांधकर तकिए के नीचे रखकर सो जाएं। अगली सुबह उठें इसे वहां से निकालें और किसी सुरक्षित स्थान पर रख दें। अगली रात्रि फिर सोने जाएं तो इसे तकिए के नीचे रखकर सो जाए। तीन दिन रख देने के बाद आप स्वयं इसका चमत्कार अनुभव करेंगे, आपको सपने भी आएंगे अच्छे अच्छे, आप स्वयं महसूस करेंगे। उसके बाद इस सारी सामग्री को चलते हुए पानी में विसर्जित कर दी इस यंत्र के समेत। वह इंसान आपके बाधित बद्ध हो जाएगा, बद्ध यानी कि वशीभूत हो जाएगा। इसके अलावा अगर आपके जीवन में कोई समस्या चली और आप उसका उचित समाधान चाहते हैं तो मुझे कॉल भी व्हाट्सअप कर सकते हैं। कॉन्टैक्ट नंबर स्क्रीन पर दिए गए। इसके साथ आपसे इजाजत चाहूँगा। धन्यवाद।